नाउ रसिया के प्रेसिडेंट Putin की ये जो स्टेटमेंट है ये बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है पूरी दुनिया में। रसिया में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान Putin से सवाल पूछा गया Indian Middle East economic corridor project के बारे में। Guys, Indian Middle East economic corridor का जो आइडिया है वो जी ट्वेंटी के दौरान रखा गया था, जिसमें रूस और चाइना शामिल नहीं थे। ये कॉरिडोर जियोपॉलिटिकली इंडिया के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इस पर मैंने पहले एक वीडियो डाला था, आप उसे देख सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। गाइस, ये इकोनॉमिक कॉरिडोर भारत से सऊदी अरब होते हुए मिडिल ईस्ट यूरोप के कंट्री में जाएगा और जो बाइडन इसे तेजी से बढ़ा रहे हैं। इस कॉरिडोर को लेकर Putin से जब मीडिया ने सवाल किया कि इस कॉरिडोर के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, क्या इस कॉरिडोर के बनने से रसिया को नुकसान होगा, Putin ने अपना स्टेटमेंट देते हुए कहा कि लॉन्ग टर्म में इसका फायदा हमें ही होगा। Putin का ये स्टेटमेंट पूरी दुनिया में वायरल हो रहा है। रसिया और भारत के बीच में पहले से एक कॉरिडोर बनाने का प्लान था, रसिया नॉर्थ साउथ कॉरिडोर। इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। रसिया और भारत के बीच में एक कॉरिडोर बनने जा रहा था, लेकिन अब इसी बीच जी ट्वेंटी में India Middle East economic corridor की बात चल रही है। रसिया की जो मीडिया है वो Putin से सवाल कर रही है कि इस कॉरिडोर से हमें क्या फ़ायदा होगा। Putin का कहना है कि इस कॉरिडोर से हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारा जो साउथ नॉर्थ ईस्ट कॉरिडोर है वो बनेगा। भारत और रसिया के बीच में जो कॉरिडोर बनने जा रहा था वो north east corridor Russia Iran से होते हुए भारत आता। लेकिन गाइस, सच तो ये है कि अगर India Middle East economic corridor बनता है तो रसिया भारत के कॉरिडोर को एक बड़ा झटका लगेगा। वैसे गाइस, Putin का कहना तो सही है, और अगर हम भारत की जियोपॉलिटिकल दृष्टिकोण से देखें तो इसका फायदा भारत को भी होने वाला है, क्योंकि हम आने वाले समय में दोनों कॉरिडोर को यूज कर पाएंगे। मतलब हम रसिया और रसिया के मित्र कंट्री से भी व्यापार कर पाएंगे और यूरोपीय कंट्री के साथ भी व्यापार कर पाएंगे, तो इसमें हमारा फायदा है। रशियन मीडिया ने जब Putin से सवाल किया कि India Middle East Europe corridor बनने से हमें नुकसान होगा, तो Putin ने बहुत ही गजब का जवाब दिया। Putin ने कहा कि अगर छत में छेद भी हो गया तो क्या हुआ, रात को ब्यूटीफुल स्काई देखने को मिलेगा और हवा भी आएगी। तो valadimir Putin ने यहाँ पर पॉजिटिव एंगल बताते हुए जवाब दिया। मेनली Putin का कहना है कि हम नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बनाएंगे। Putin ने कहा कि आने वाले टाइम में इंडिया यूएई वाला जो कॉरिडोर होगा वो काफ़ी बिजी हो जाएगा, और जब ये रूट कमर्शियली बिजी हो जाएगा तो हमारा रूट भी चल पड़ेगा, हमारा रूट भी दौड़ जाएगा, लोग इंडिया टू ईरान वाला रास्ता भी यूज करना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन गाइस, अगर अभी की करंट जियोपॉलिटिकल की बात करें तो ईरान और रसिया दोनों पर काफ़ी हैवी सेंसेक्स लगा हुआ है। तो जब तक सेंसेस वगैरह इन दोनों कंट्री से नहीं हटता है तब तक इंटरनेशनल व्यापार करना तो बहुत मुश्किल है। लेकिन valadimir Putin का मानना ये भी है कि अगर हमारा कॉरिडोर नहीं भी बनता है तो हम लोग इसी कॉरिडोर का यूज कर सकते हैं। अगर इंडिया से कार्गो इजराइल पहुंच जाता है तो इस कार्गो को टर्की और ब्लैक सी में इंटर करवा के हम रसिया ला सकते हैं। गाइस, यहाँ पर रशियन प्रेसिडेंट valadimir Putin की दाग देनी होगी। इतना सब होने पर भी उन्होंने भारत के खिलाफ कुछ नहीं बोला कि भारत ने पहले हमारे साथ कॉरिडोर बनाने का निर्णय लिया और अब वेस्टर्न कंट्री के साथ मिल गया। Putin ने भारत को लेकर कोई कमेंट नहीं किया। और गाइस, करे भी क्यों, वी आर बेस्ट फ्रेंड. हाँ, Putin ने यूएसए को लेकर काफी कुछ कहा। उनका कहना था कि India Middle East Europe corridor में यूएसए का क्या काम, ये कॉरिडोर यूएसए तो जा नहीं रहा है, जो बाइडन इसमें क्यों कूद पड़े हैं और एग्रेसिवली इस प्रोजेक्ट पर जोर दे रहे हैं, इसे आगे ढकेल रहे हैं। गाइस, इस सवाल का जवाब मैंने पिछले वीडियो में दिया था कि यूएसए को इस कॉरिडोर से क्या फायदा होगा। India Middle East Europe economic corridor को लेकर यूएसए इतना जोर क्यों दे रहा है, तो आप वो वीडियो में इस चीज़ को देख सकते हैं। नाउ यहाँ पर देखने वाली चीज़ ये है कि Putin ने भारत के खिलाफ कुछ नहीं बोला, बल्कि उन्होंने भारत की तारीफ की। Putin ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अपने लोगों को अपील करते हुए कहा कि जिस तरह से इंडिया के लोग मेक इन इंडिया को बढ़ावा दे रहे हैं, वैसे ही आप सभी रशियन लोग रशियन ब्रांड को क्यों नहीं बढ़ावा दे रहे हैं? आप वेस्टर्न कार क्यों खरीद रहे हैं? वेस्टर्न चीज़ों को क्यों यूज कर रहे हैं? आप रशियन कार लीजिए, मेड इन रशिया को अपनाइए। तो Putin ने भारत का एग्जाम्पल देकर अपने देशवासियों को अपील किया कि वो यूरोपीय चीज़ों को ना यूज करके रशियन चीज़ को अपनाएं। गाइस, Putin भारत के मेक इन इंडिया की पहले भी तारीफ कर चुके हैं। इससे तो ये साफ है कि भारत और रसिया का जो रिलेशनशिप है वो बहुत अच्छा है। भले ही हम अभी खुलकर मिल नहीं सकते क्योंकि अभी रसिया पर काफ़ी सेंसेक्स लगा है, लेकिन हमारी फ्रेंडशिप अभी भी बरकरार है और इसीलिए तो दिल्ली डिक्लेरेशन पास भी हुआ और जी ट्वेंटी सक्सेस भी हुआ। तो वैसे ये तो Putin ने अपना पॉजिटिव रिएक्शन दिया India Middle East economic corridor को लेकर। अब आगे देखने को मिलेगा कि शी जिनपिंग, चाइना के प्रेसिडेंट, इस पर क्या रिएक्शन देते हैं इस कॉरिडोर को लेकर, क्योंकि कहीं ना कहीं शी जिनपिंग का जो सपना था बेल्ट रोड कॉरिडोर को लेकर वो काफ़ी फीका पड़ गया है। तो ये चीज़ आगे देखने को मिलेगा। अगर इससे रिलेटेड कोई और भी अपडेट आती है तो सबसे पहले हम आपके पास लाएंगे। Now thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।